हेलो दोस्तों नम्षकार आप देख रहे हैं मेरा चैनल लेक्टिकल प्रैक्टिकल फ्रेंड्स आज का जो वीडियो है यह ओयल फाइड बॉयलर है हमारे जो उसका जो सिक्वेंस कंट्रोलर होता है उसकी वाइरिंग के उपर बना रहे हैं दोस्तों पहले मैंने इस पे वीडियो अप्लोड की थी उसमें मैंने खाली डयाग्राम बनाके और उस डयाग्राम के बारे में जो इसमें टाइमिंग होती है सिक्वेंस की टाइमिंग उसके से वाइरिंग होती है अगर आपको इस तरह से वाइरिंग की हुई मिलती है आप किसी कंपनी में जॉब कर रहे हैं या नया आपने इंस्टॉल करना है तो कंफ्यूज होने की कोई जुरूरत नहीं है आप ये वीडियो अच्छी तरह देखना ध्यान से देखना और आपको 100% क्लेटी आ जाएगी कि इसकी जो वाइरिंग आप कंट्रोल की वाइरिंग है वह किस तरह करनी है किस तरह हम इसे इंस्टॉल कर सकते हैं तो मेरे पास यहां पर सीकांश कंट्रोलर है दोस्तो यह देखरें तो यह मेरे पास कंट्रोलर है यह ऑक्सिलोन का है और नंबर सकते दोनों कम यह द् lle एवा यह बिल्कुल सेम यह देख यह भी आप यूज़ कर सकते हैं मेक इसका सीमन है दोनों ही साड़े तीन चारे हर की रेंज में अवे लेवल है मार्किड में आप ले सकते हैं दोनों के उपर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर रिसेट करने के लिए पुछ बटन दिया हुआ है जब कोई फाल्ट आता है तो यहां पर इंडिकेट हो जाता है इंडिकेशन शो हो जाता है कि फाल्ट आया है तो इसे पुछ करके हम रिसेट कर सकते हैं उसके बाद फ्रेंड्स इसकी जो वाइरिंग डाइग्राम है पिछली वीडियो मैंने दिखाया था ये इसके बैक साइड पे सारी वाइरिंग डाइग्राम दी हुई होती है तो उसी साफ से मैंने ये wiring जो diagram है उसके साफ से wiring कर रखी है अभी दोस्तों ये हमारा controller है और ये हमारा है controller का base ये हमारा base इसमें controller इस तरह से mount हो जाएगा इसके उपर mount हो जाएगा तो ये इसकी जो back पे ये pins दी हुई है ये देखे आप देख रहे हैं ये pin है तो pin यहाँ पर attach हो जाएगी हमारा ये जो controller है connect हो जाएगा उसके बाद friends यहाँ पर आप देखिए ध्यान से तो यहाँ पर numbers दे रखे हैं हर terminal का number है 4 number 5 number 6 number यहाँ एक से लेके 12 तक जो है यहाँ पर आपको terminal देख रहे हैं उसके बाद यहाँ पर यह देखे नीचे तीन टर्मिनल हैं यह बिल्कुल नजदीक तीन टर्मिनल हैं यह अलग है तो यह वाला है यहाँ पे देखिए हलका सा सिंबल बना हुआ है यह अर्थिंग का टर्मिनल है यहाँ पे आपने अर्थिंग देनी है इन सभी में अर्थिंग देनी है दोस्तों यह चार उपांचों और यह वाला दोस्तों यह नूटल का है दो नंबर पे अगर आप नूटल तो लगा दोगे तो यहां से एक step लगी हुई है यह इसके साथ connect है तो यहां पे हमारी जो neutle है यह तीनो terminals पे आ जाएगी दो number पर आपने neutle दी है तो यहां तीनो terminal पे आ जाएगी उसके बाद एक number पे आपने phase है जो connect करना है साथ ही साथ इसको को देखते रहते हम डाइग्राम को यहां पर हम देख सकते हैं यहां पर देखिए जो एक नंबर है यह देखिए एक नंबर पर यहां पर लाइन दिखा रखा है तो यह देखिए एक नंबर पर लाइन दो नंबर पर न्यूटर यहां पर उसके बाद दोस्तों यह जो आठ नं ग्रे hurricanes controller अधो के सिक्वेंस को ऑन करवाएगा जो हमारे learner के सिक्वेंस को स्टर्ट करेगा इसे कि हमने यहां पटन यह स्विच्वू दोनों यह हो गई हमारी निउटल एड में फेज की वाइंग जो मैंने यहां में कर रखी है यह एक नंबर और यहां पर फेज है यहां पर यह हमारा नीटल है उसके बाद दोस्तों यह तीन नंबर और यह हमारी 10-second वाली यह देखे 8 नमबर टर्मिनल पर यहां पर यह जो आ कनेक्टेड है एंड यह हमारी गई है स्विच को यहां पर मैंने एक स्विच लागार की है जो सिक्वेंस कंट्रोलर का सिक्वेंस स्टार्ट करेगा तो यह देखे उसके बाद दोस्तों यहां पर देखते हैं और 6 नमबर पर हमारा Ignition Transformer है तो यह है हमारा 6 नमबर तो यह नमबर पर मैंने यहां पर indicator लगा लिया है यहां पर दिखिए तो जैसे जैसे दोस्तों यहां पर यह दिखिए इसी pin को देखके चलना है हमने तीन नम्बर पे हमारी मोटर भी है स्विच के थुरू जो आएगी मोटर चल जाएगी उसके बाद जो हमारा 6 नम्बर है 6 नम्बर पे हमारा Ignition Transformer 4 नम्बर पे Wall 1 और 5 नम्बर पे Wall 2 11 और 12 पे हमारा है LDR और 10 नम्बर पे है Alarm अगर हम लगाना चाहते हैं यह अलार्म है तो अलार्म मैंने नहीं लगाया यहां पे लगा दिया यह वाल वन वाल टू इगनिशन ट्रांसफर्मर और मोटर तो इनकी जगा पे मैंने यहां टंप्रिरी चेक करने के लिए यह देखी यह फैन वाला इंडिकेटर हो गया यह इसके बाद हम कंट्रोलर लगाएंगे और चला के देखेंगे के सीक्वन्स कंट्रोलर हमारा चल रहा है के नहीं इसके बाद जो लास्ट में यहां पर मैं LDR कह रहा था यह हमारा LDR लगा हुआ है यह इस तरह का LDR लगा होता है दोस्तों ओयल फाइड बोईलर में तो यह ल हमारी यह लाइट कम होगी यह अंधेरे में चला जाएगा तो इसकी रिजिस्टेंस है जो बढ़ जाएगी दोस्तों तो पहले जब इससे स्टार्ट करेंगे तो हम इसे ऐसे मुठी में बंद कर लेंगे ताकि यह अंधेरे में रहे और जैसे हमारा सीक्वन्स स्टार्ट हो स्टार्ट का काम यह है तो फाइनली जो सीक्वन्स का लॉजिक है दोस्तों कैसे होगा वह मैं आपको एक बर बताता हूं जैसे पावर आउन करेंगे स्विच्च आउन करेंगे हमारा यह जो फैन है फैन का इंडिकेशन चल जाएगा साथ ही ट्रांसफर्मर का इंडिकेशन भी चल जाएगा दोस्तों पहले ट्रांसफर्मर आउन होगा उसके बाद हमारा वाल वन जो हमारा डीजल का वाल है वो आउन होगा तो उसे आउन होते ही हमारा वाल आउन होते ही दोस्तों हम LDR है जो LDR को ओपन कर लेंगे इसे लाइट दिखाएंगे अगर इसे लाइट न एक और दो तीन यह तीन नों इंडिकेशन कॉंटीनूजली हमारे चलते रहेंगे और हमारा सीक्वेंस कंट्रोलर उक्के कंडिशन में चलेगा तो चलिए एसे टेस्ट करते हैं दोस्तों तो मैं यहां पर औक्सिलोन वाला यहां लगा रहा हूं यह कंट्रोलर मैंने लगा दि है इसे यह देखिए मैंने मांट कर दिया इसको अभी सुच को पहले करते हैं आप पॉजिशन में तो इस सुच हमारा आप पॉजिशन में है पहले जो LDR को हम बंद कर लेते हैं ताकि इसे जो लाइट है लाइट नहीं दिखनी चाहिए अभी हमारे लाइट पड़ रही है यहां पर अभी यह पावर कोड है तो यहां से 220 वोल्ट की सप्लाई दे रहे हैं दोस्तों इसकी सप्लाई है जो 220 वोल्ट देनी है आपने इस स्टार्ट हो गया पर सिक्वेंस अभी स्टार्ट नहीं हुआ क्योंकि हमारा ओनली फैन का जो इंडिकेशन है आ रहा है ट्रांसफार्मर अभी आफ है जैसे हम स्विच्च आउन करेंगे तो हमारा ट्रांसफार्मर भी आउन हो जाएगा दोस्तों तो यह देखिए मैं इसे अब हमें LDR को ओपन करना है यह देखिए अब हमने LDR को ओपन कर लिया कुछ टाइम बाद क्या आए वाल्व टू आउन हो जाएगा और ट्रांसफार्मर ओफ हो जाएगा दोस्तों थोड़ा टाइम वेट करते हैं देखते हैं इसके बाद आप स्विच्च को आउप भी कर स चुका है तो इस तरह से जो है sequence controller की wiring करते हैं हम एंड इस तरह से sequence controller का जो control है control logic होता है दोस्तों इसके अंदर जो logic है वो काम करता है अभी यह जिस position में है तो यह firing position में है इस position में यह continuously on रहता है तो इसमें जो हमारा boiler boiler का fan चलता रहता है उससे boiler को air जाती रहती है उसके बाद यह चलेगा साथ में वाल चलेगा जैसे वाल चलता है तो डीजल boiler के अंदर जाता है और उससे जो हमारी fire है fire हो जाती है और हमारा वाल्टू भी डीजल के लिए होता है, दोनों ये डीजल के लिए होते हैं, अगर किसी कारण से आग बुझ जाए, जैसे हमारा सिस्टम चल रहा है, अगर आग बुझ गई, तो हमारा सिस्टम है जो ये क्लोज कर देगा, ये एक बहुत बड़ी सेफटी है, जो कंट्रोलर हमे देता है, वो इस LDR सेंसर के थ्रू देता है, LDR सेंसर को पता चल जाएगा, कि कोई ना कोई गड़बड है, अंदर आग है जो नहीं लग रही है, तो ये सारा का सारा सिस्टम जो है, आफ कर देगा, तो अभी इसको मैं बंद करता हूँ उठी में, उससे अंधेरा हो अगर हमने स्विच्च आफ करी होती, तो ये ट्रांसफर्मर भी ये देखिए आफ हो जाता, स्विच्च हमारी ओन में है, तो ट्रांसफर्मर ओन है, अभी कुछ देर के बाद फिर सिक्वेंस स्टार्ट हो गया, ये देखिए, फिर हमारा LDR में ने ओपन पोजिशन में कर हमारा वाल टू फिर ओन हो जाएगा, अगर यहां पर हम पुश बटन लगाते हैं, तो ये आटो री सेट होके, अपने आप दुबारा सिक्वेंस, नेक्स्ट सिक्वेंस अपने आप नहीं चलेगा, अगर हम यहां ये स्विच्च लगा देते हैं, कोई ना कुछ सिक्वेंस हैं, दुबारा दुबारा चलता रहेगा, अपने आप चलता रहेगा, तो अपने आप री सेट होगा, और कुछ समय के बाद चल जाएगा, ये दिखें जैसे ये चल रहा है, तो अगर हम इसे स्विच्च को आफ कर देते हैं, तो ये सारा सिस्टम आफ हो बारे में, उसकी वारिंग के बारे में, तो अगर ये वीडियो अच्छा लगा, तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करना, ताकि और लोगों तक, और मेरे फ्रेंड्स तक ये जो इन्फोमेशन है, ये पहुंच सके, और अगर ये वीडियो अच्छा लगा, ज्यादा से करना और शियर करना और थैंक्स पर वाचिंग